मेरी लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि जब भी वीडियो डालूं आपके पास पहले पहुंच पाए।
दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं format as table option के बारे में, जिसमें हम वेरियस टेबल की फॉर्मेट्स को यूज कर सकते हैं और Cell Styles के बारे में, जिसमें हम सेल्स की वेरियस फॉर्मेट्स एंड फॉर्म्स के बारे में देखेंगे। तो चलिए without wasting any time start करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं talwinderr singhh और आपका मेरे YouTube channel Mind Strikess में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि मेरे चैनल पर चल रहा है गिव अवे एयरपॉड 2 का, जिसमें आप फ्री में पार्टिसिपेट कर सकते हो, फ्री में एयरपॉड 2 को जीत सकते हो। तो उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो जल्दी से जाइए और कीजिए पार्टिसिपेट और जीतिए चांस एयरपॉड 2 को जीतने का। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और देखते हैं ms excel के बारे में।
तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि हम टेबल के फॉर्मेट को किस तरह चेंज कर सकते हैं और अपने किसी भी सेल के स्टाइल को किस तरह चेंज कर सकते हैं। तो ये दोनों ऑप्शंस हमें कहाँ मिलेंगी, तो इसके लिए हमें होम टैब में स्टाइल्स में जाना होगा। तो वहाँ पर देखिए आपको format as a table and cell style, यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस मिलेंगी। तो अब हम इन दोनों ऑप्शंस के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों आपको समझाने के लिए मैंने ऑलरेडी एक टेबल तैयार करके रखा हुआ है ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो चलिए हम बात करते हैं format as table के लिए। तो गाइज इसमें हम बहुत सारे हमारे पास फॉर्मेट्स हैं जिसके अकॉर्डिंग हम अपने टेबल के फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें अपने इस टेबल को सिलेक्ट करना होगा। तो इसे सिलेक्ट करने के बाद हम जाएंगे format as a table में और इसमें देखिए हमारे पास बहुत सारी ऑप्शंस हैं फॉर्मेट की, तो अपने अकॉर्डिंग हम इसे चेंज कर सकते हैं। तो आप इनमें से एक कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए मैं इसे सिलेक्ट करना चाहता हूं तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूं। तो यहाँ पर दोस्तों इसकी रेंज आ रही है कि ये कौन कितने इसने रोज एंड कितने कॉलम्स कवर किए हुए हैं उस सारे टेबल के लिए है ये। और यहाँ पर देखिए नीचे आपके पास माई टेबल हैज़ हेडर्स, तो यहाँ पर ऑलरेडी टिक है क्योंकि हमारे यहाँ ऑलरेडी पहले से हेडर ऐड है, तो ये ऑटोमेटिकली इसने उठा लिया, यहाँ पर चेक है। तो अगर मैं इस पर ओके करूँ तो यहाँ पर देखिए इसका फॉर्मेट चेंज हो गया है। तो इस तरह से ये फॉर्मेट चेंज हो गया है। तो अब आप देखोगे कि इसके नीचे सभी हेडर्स के नीचे ये ड्रॉप डाउन एरो का सिंबल बना हुआ है। तो ये एक्चुअल में ये है क्या, इसे कहते हैं फिल्टर। तो इसे हटाने के लिए हमें करना होगा इसे सेलेक्ट। तो इसे सेलेक्ट करने के बाद जाना होगा डाटा में, और डाटा में यहाँ पर देखिए आपको फिल्टर की ऑप्शन दिख रही है, तो आपने जस्ट इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देखिए ये ड्रॉप डाउन जो सिंबल थे वो हट गए हैं।
तो ये थी बात जिसमें हेडर्स हैं। तो मैंने शीट टू में एक और डाटा बना रखा है जिसमें हेडर्स नहीं है। तो चलिए मैंने इसे ऑलरेडी सिलेक्ट किया हुआ है और चलते हैं होम टैब की टेबल एज ए फॉर्मेट में। तो यहाँ पर अगर मैं कोई भी फॉर्मेट उठाता हूँ, मान लीजिए मैं ये वाला उठा लेता हूँ, तो यहाँ पर फिर से रेंज है और नीचे से देखिए यहाँ पर पहले से टिक नहीं है क्योंकि इसमें हमने पहले से हेडर ऐड नहीं किया हुआ था। तो इसलिए जब हम इस पर ओके पर क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली इसका हेडर दे देगा। तो अब यहाँ से आप इसका हेडर चेंज कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, जैसे आप चाहो। तो जैसे कि मैं एक बार आपको करके दिखा देता हूँ। तो इस तरह से आप एक एक करके इन सभी के हेडर्स को चेंज कर सकते हो, टाइटल को चेंज कर सकते हो। तो फिर से आपको इन ड्रॉप डाउन एरो को हटाने के लिए इसे सभी को करना होगा सेलेक्ट और डाटा में जाना है और फिल्टर पर क्लिक कर देना है, तो यहाँ से ये हट जाएगा। तो चलिए चलते हैं शीट वन में। तो यहाँ पर हमने बात की थी अपने होम टैब की स्टाइल्स ब्लॉक में format as ए टेबल के बारे में। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे फॉर्मेट्स हैं, आप इन्हें यूज़ कर सकते हो। ये बहुत ही आसान वे है टेबल्स के फॉर्मेट को चेंज करने का। तो अब हम बात करते हैं सेल स्टाइल के बारे में। तो अब एक एक करके इसके बारे में बात करेंगे। तो इसे देखने से पहले हम इसे एक बार फिर से अंडू कर लेते हैं यहाँ से और अपने उस फॉर्मेट में ले आते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने तो यहाँ पर ये फिर फिर से वही स्टार्टिंग पोजीशन में आ गया है, स्टार्टिंग फॉर्मेट में आ गया है जैसे मैंने पहले रेडी किया था। तो अब हम बात करते हैं होम टैब के स्टाइल्स में Cell Styles के लिए। तो अगर मैं इस पर क्लिक करूं तो यहाँ पर देखिए पहले है गुड, बैड एंड न्यूट्रल। तो यहाँ पर आप किसी भी वैल्यू को डिफाइन कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मेरे पास ये कम से कम से कम वैल्यू ये है, तो आप इस सेल को सिलेक्ट कर लीजिए और सेल को सिलेक्ट करने के बाद आपने सेल स्टाइल में जाना है। तो यहाँ पर आप यहाँ पर इसे सबसे स्मॉल वैल्यू का सिंबल दे सकते हैं जिसका इसका स्टाइल चेंज हो जाएगा। तो इस सेल के टेक्स्ट को आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, इसका स्टाइल चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए हमारी जो सबसे बड़ी वैल्यू है वो ये है, तो मैं इसे स्टाइल देना चाहता हूँ, तो इसके लिए मैं गुड पर क्लिक कर देता हूँ। तो ये देखिए ये मेरी वैल्यू जो गुड के लिए डिफाइन हो चुकी है एक ग्रीन कलर में। तो आगे स्टाइल्स के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपके पास और भी बहुत सारी ऑप्शंस हैं जिससे आप अपने इन सेल्स को फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं। तो आगे बात करते हैं टाइटल एंड हेडर्स के बारे में। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले अपने हेडर्स को सिलेक्ट कर लेता हूँ और फिर से जाता हूँ Cell Styles में। तो यहाँ पर आप एक एक करके इन हेडर्स को यूज़ कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, अपने फॉर्मेट के अकॉर्डिंग। और ये तो रही हेडर्स की बात। तो मान लीजिए मैं इसे हेडर टू पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो ये देखिए दोनों ये सारे हेडर टू पर सेट हो चुके हैं।
तो आगे बात करते हैं इसके थीम्स के बारे में। तो मान लीजिए मैं इसे थीम देना चाहता हूँ, तो आप इन सेल्स को, मान लीजिए मैं दो तीन सेल सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर Cell Styles में जाके इनके थीम्स को डिफरेंट डिफरेंट थीम्स दे सकता हूँ अपने अकॉर्डिंग। ठीक है दोस्तों, आगे बात करते हैं। मान लीजिए ये मेरी एक वैल्यू है, तो अगर मैं सेल स्टाइल में जाऊं तो हम इसे कॉमास में भी डिफाइन कर सकते हैं। अगर मैं इसे क्लिक करूं तो यहाँ पर ऊपर देखिए, मैं इस पर क्लिक कर देता हूं तो यहाँ पर देखिए ये कॉमा में चला गया है और, और साथ में इसके डेसिमल्स आ गए हैं। तो अगर आप चाहते हो ये कॉमा में रहे लेकिन डेसिमल्स ना ऐड हों, तो आपके पास ये दूसरी ऑप्शन है कॉमा ज़ीरो की। तो अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो यह देखिए कि जो वैल्यू है वो सिंपल आ चुकी है विद कॉमा के साथ। तो आगे बात करते हैं करेंसी के बारे में। तो देखिए ऑटोमेटिकली जब मैंने करेंसी पर लेके गया तो आगे इंडियन रूपी का सिंबल ऐड हो चुका है। तो इस तरह से आप करेंसी को सिलेक्ट कर सकते हो और आप पीछे देखिए फिर से इसके साथ डेसिमल्स ऐड हो चुके हैं। अगर आप चाहते हो ये सिंबल तो साथ में रहे लेकिन डेसिमल ना रहे, तो यहाँ पर ये वाली ऑप्शन को आपने सेलेक्ट कर लेना है। वहाँ पर देखिए सिंबल तो ऐड है लेकिन उसके पीछे डेसिमल्स हैं वो अब नहीं है। तो यहाँ पर लास्ट में ऑप्शन है परसेंटेज की, तो आप यहाँ से इसकी परसेंटेज वगैरह भी डिफाइन कर सकते हो, फॉर्मेट इसका परसेंटेज अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो।
तो दोस्तों ये थी सारी इंफॉर्मेशन अपने टेबल्स के फॉर्मेट्स को चेंज करने के लिए और Cell Styles को use करने के लिए। मुझे यकीन है दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक कर दें और जाते हुए सब्सक्राइब का बटन दबा दें और ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन कर ले ताकि जब भी वीडियो डालूं आपके पास पहले पहुंच पाए। और हाँ, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। Thank you very much.